हेलो एवरीवन, आज हम कुछ ऐसे बुक्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जो कि कई सारे Toppers बोलते हैं कि वो हमें ज़रूर पढ़ना चाहिए। अगर जैसे कि हम बात करते हैं हमारे इन्वायरमेंट वाले पार्ट के लिए, तो कई सारे Toppers रिकमेंड करते हैं कि हमें शंकर आईएएस की जो बुक है इन्वायरमेंट वाली, हमें उसे ज़रूर पढ़ना चाहिए। वहीं पे अगर हम बात करते हैं पॉलिटी का, तो वो तो आपको ज़रूर पता होगा कि हम लक्ष्मीकांत को जो है हमें ज़रूर पढ़ना चाहिए, ऐसा हर टॉपर जो है बोलता है। ओके, अगर हम वहीं पे बात करते हैं एंशिएंट एंड मिडिवल हिस्ट्री का, तो देखिए कई, कई सारे टॉपर बोलते हैं कि हमें तमिलनाडु का जो टेक्स्ट बुक है क्लास इलेवेंथ का, हमें उसे रेफर करना चाहिए। वहीं पे कुछ Toppers बोलते हैं कि जो एंशिएंट हिस्ट्री है आर एस शर्मा की क्लास इलेवेंथ की ओल्ड एनसीईआरटी, हमें या तो हमें उसे पढ़ना चाहिए, प्लस अगर हम एनसीईआरटी रेफर ही कर रहे हैं तो जो सतीश चंद्रा की क्लास इलेवेंथ की मेडिवल हिस्ट्री की बुक है, हमें उसको भी पढ़ना चाहिए। तो अगर हम आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं जियोग्राफी के लिए, तो जियोग्राफी के लिए क्लास इलेवेंथ एंड क्लास ट्वेल्थ की जियोग्राफी कोई भी ऐसा टॉपर नहीं है जो कि बोलता है कि आपको उसे अवॉइड करना है। हर एक टॉपर बोलता है कि ये चार बुक तो आपको बिल्कुल ही अच्छी तरीके से पढ़नी है। एंड लास्ट सब्जेक्ट अगर हम बात करते हैं मॉडर्न हिस्ट्री का, तो ये भी आपको पता होगा कि स्पेक्ट्रम जो है कई सारे Toppers बोलते हैं कि हमें ज़रूर पढ़ना चाहिए। ओके, तो बस दोस्तों इस video में इतना ही। अगर video अच्छी लगे तो video को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.